Hello everyone, welcome to study time with new informative video. Uttar Pradesh विधानसभा से जो समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी एवं अन्य पदों के लिए भर्ती के लिए जानकारी आई थी कि इसका जो नोटिफिकेशन है वो आठ तारीख को आ जाएगा और ये जो नोटिफिकेशन है आ चुका है। तो हम यहाँ पर उस नोटिफिकेशन में जो भी इम्पॉर्टेंट बातें हैं, इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो सभी देखने वाले हैं। तो यहाँ पर हम कंप्लीट नोटिफिकेशन देखने वाले हैं। तो चलिए ये देखिए, उत्तर प्रदेश विधानसभा सचिवालय का जो साइट है वहाँ से ये नोटिफिकेशन डाउनलोड किया गया है और ये देखिए इसमें दिया गया है कि ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की जो तिथि है वो आठ तारीख है, यानी कि आज से ही आवेदन करना आपका शुरू हो चुका है। परीक्षा हेतु रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि जो है वो सात जनवरी दो हज़ार इक्कीस है। तो सात जनवरी के पहले आप अपना जो फॉर्म है वो फिल कर लें। आप देख लें आपको फॉर्म फिल करना है या नहीं करना है। इस नोटिफिकेशन को पूरा देख लें, एक बार आप अपने आप से पढ़ लें, फिर विचार करें आपको भरना है नहीं भरना है। भरना है तो जल्दी ही भर दें, नहीं भरना है तो फिर उसमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बाद में अगर साइट नहीं चलती है फिर आप बोलेंगे सर ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा है, साइट नहीं चल रही है। तो अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो पहले ही सोच विचार कर लें और फॉर्म भर दें, सारी चीज़ें देखने के बाद। आगे देखिए, ऑनलाइन आवेदन पत्र स्वीकार किए जाने की जो अंतिम तिथि है वो सात जनवरी दो हज़ार इक्कीस तय की गई है। महत्वपूर्ण सूचना जो यहाँ दी गई है कि इस विज्ञापन में सम्मिलित समस्त पदों के लिए पृथक पृथक आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जाना है तथा पृथक पद, पद के लिए पृथक पृथक परीक्षा शुल्क भी दिया जाना अपेक्षित है। मतलब ये जो पूरा नोटिफिकेशन है वो पूरा वैसा ही है, सेम जैसा कि विधान परिषद में था, सेम वही नोटिफिकेशन है, बस थोड़ी सी चीज़ें कुछ बदल दी गई हैं, वरना जो भी रूल वहाँ थे वो सारे रूल एंड रेगुलेशन यहाँ पर भी किए गए हैं, वही सारी चीज़ें लगभग सेम नोटिफिकेशन है, बाकी इसमें कुछ वैसा बदलाव नहीं है। आगे देखिए, जो महत्वपूर्ण सूचना थी उसमें वही सारी चीज़ें लिखी हैं कि शैक्षिक अर्हता क्या होगी और ये सारी चीज़ें, और बैंक में शुल्क जमा कैसे करना है, और अगर आपका कुछ गलत हो जाता है तो आप फिर से आवेदन करें, सारी वही चीज़ें लिखी हैं, कुछ भी अलग से इसमें वैसा नहीं है, सारी वही चीज़ें हैं। और इसमें देखिए फोर नंबर पर लिखा है कि ऑनलाइन आवेदन हेतु अभ्यर्थी को निर्धारित कॉलम में अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सारी चीज़ें देनी है और आप ये जो वेबसाइट है इस पर जाकर अपना आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। सारी वही चीज़ें हैं, कुछ भी नया यहाँ पर बताने के लिए नहीं था। अब आगे देखिए, आवेदन शुल्क की अगर बात करें तो यहाँ पर ज़रूर नया बताने के लिए है, क्योंकि इस बार इन्होंने आपके ऊपर एक एहसान कर दिया है, सौ रुपये जो फीस है वो कम कर दी है। तो फीस देखिए यहाँ पर जो है वो सभी के लिए दी गई है।
ओबीसी के लिए एससी सॉरी जो सामान्य वर्ग के हैं, ओबीसी हैं, इन सभी के लिए 950 है और जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति है उसके लिए 850 रखी गई है। एक चीज़ और ध्यान दीजिए कि जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं उन कमज़ोर लोगों से भी 950 रुपये वसूल किया जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा, पूरा वसूल किया जाएगा, छोड़ा नहीं जाएगा, चाहे आप कमज़ोर हो या जो भी हो, और चाहे आप आर्थिक रूप से हो चाहे जैसे हो। आगे देखिए, दिव्यांगजन के लिए कोई भी शुल्क नहीं रखा है, तो ये बहुत अच्छी बात है। चलिए, दिव्यांगजन को तो इन्होंने छोड़ दिया, बाकी आर्थिक रूप से कमज़ोर को बिल्कुल भी नहीं छोड़ा है। बाकी सभी के लिए वही फीस रखी गई है, सौ रुपये कम कर दी गई है। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा जो यहाँ पर है, जो सेम विधान परिषद में थी कि प्री के लिए अलग और मेंस के लिए आपसे अलग आवेदन करवाया जाएगा, प्लस अलग से आपसे फीस भी ली जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो विधान परिषद में भी थी और इसमें भी है। बताया कि आपको सेम नोटिफिकेशन वही है, बस यहाँ पर परीक्षा और पद और ये सारी चीज़ें हैं और सौ रुपये आपके लिए एहसान कर दिया गया है। आगे देखिए, सबमिट किए गए आवेदन पत्र में संशोधन अगर आपको करना है तो कोई संशोधन नहीं किया जाएगा, आप दोबारा से आवेदन करिए, फिर से फीस दीजिए। या सेम ऐसा ही विधान परिषद में भी था, लेकिन बाद में संशोधन के लिए ऑप्शन दे दिया गया था। तो यहाँ भी इनको पहले से ही बता देना चाहिए कि ऐसा कुछ हम बाद में करेंगे या नहीं करेंगे, है ना, बच्चा क्यों दोबारा से कर दे। तो अगर आपका कुछ त्रुटि हो जाता है तो तुरंत मत दूसरा फॉर्म भर दीजिएगा, थोड़ा इंतजार कर लीजिएगा, हो सकता है इनको होश आ जाए फिर ये कुछ करें। तो जब अंतिम तिथि हो उसके एक दो दिन पहले, दो चार दिन पहले तक वेट कर लीजिएगा, शायद इन्हें याद आ जाए कि अरे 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 हमें तो ये भी करना है, तो कुछ कर दें ये, तो देख लीजिएगा, वरना फिर से आवेदन कर दीजिएगा अगर कोई त्रुटि होती है। पहली बात तो आपको ध्यान से ही फॉर्म फिल करना है। आगे देखिए, अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण निर्देश भी दिए गए हैं कि किसी भी अभ्यर्थी द्वारा आवेदन पत्र में गलत तथ्यों और ये सारी चीज़ें, वो तो सब पता ही आपको, डिबार है और ये सारी चीज़ें। अन्य अनुदेश भी दिए गए हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पंद्रह गुने अभ्यर्थी चुने जाएंगे मेंस के लिए, जितने भी वैकेंसी हैं सभी का पंद्रह पंद्रह गुना लिया जाएगा, ठीक है। और काला जो बॉल पॉइंट है, पेन है, उसका यूज़ करेंगे आप ओएमआर भरने के लिए, ठीक है। बाकी सब वही चीज़ें हैं, जैसा वो विधान परिषद में पेपर हुआ था वैसा ही इसमें भी होगा, जैसा उसमें लीक हुआ था वैसा इसमें भी होगा, ऐसा मत सोचिएगा, है ना। हो जाता है तो फिर वो बात की बात है, ऐसा कुछ होता नहीं है, लेकिन होने को होता रहता है सब कुछ, ठीक है। आगे देखिए, आगे इसमें ऐसी कुछ चीज़ नहीं दी गई है। एक चीज़ यहाँ पर दी गई है, देखिए कि न्यूनतम 35% मार्क्स जो हैं चाहिए एस सी एस टी को, और 40% जो मार्क्स हैं वो चाहिए हैं जनरल वाले को, जो सामान्य वर्ग से हैं, ओबीसी से हैं, उनको 40% चाहिए पास होने के लिए। तो कट ऑफ तो आप जानते ही हैं कि पचासी परसेंट नब्बे परसेंट जाने वाली है, तो 40% कौन से गियर में लगता है। आगे सामान्य अनुदेश हैं और कुछ ऐसा कुछ दिया नहीं है। अब आते हैं रिक्त पदों के विवरण पर। तो रिक्त पदों में देखिए जो वैकेंसी आई है बहुत ज़्यादा आ गई है इस बार, है ना। आपको जितना बताया गया था लगभग वैकेंसी तो उतनी ही है, लेकिन पद थोड़ी अलग-अलग पदों में जो वैकेंसी है वो थोड़ी कम कर दी गई है, है ना। तो देखिए आपसे बोला गया था, मैंने भी बताया था जो इन्फॉर्मेशन मिली थी कि समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की चालीस चालीस के लगभग भर्ती देखने को मिलेगी। तो समीक्षा अधिकारी की तो तेरह ही सीट है यहाँ पर, बहुत कम कर दी गई है। हालांकि सहायक समीक्षा अधिकारी की तिरेपन सीट है। तो जिन भी विद्यार्थी का ओ लेवल और ये सब है, जो भी इसके लिए वो होंगे, एलिजिबल होंगे, तो उनके लिए बहुत अच्छी खबर है कि चलिए सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए काफ़ी अच्छे पद आ गए हैं। बाकी के लिए देखिए एक चार एक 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 पद आए हुए हैं और समीक्षा अधिकारी के लिए तेरह पद हैं। तो आप देख लीजिए, अगर आपको लगता है कि पद के अनुसार, पैसे के अनुसार आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो भर दीजिएगा। और कुल जो सत्तासी पद हैं उनके लिए रिक्तियां निकाली गई हैं। आगे देखिए रिक्तियों की संख्या घट बढ़ भी सकती है। तो जैसा कि आपने देखा था कि विधान परिषद में भी थोड़ी बढ़ा दी गई थी, ओ ए आर ओ की बाद में वैकेंसी ऐड कर दी गई थी। तो हो सकता है इसमें पद बढ़ा दिए जाएं बाद में, लेकिन अगर बढ़ाने ही होते तो अभी निकाल देते, है ना, इतना इंतजार करने की क्या ज़रूरत थी। बट देखते हैं अगर आगे कुछ होता है तो अच्छा है, नहीं होता है तो फिर इसी के अनुसार जो चल रहा है वही चलेगा। आरक्षण जैसा आपको प्राप्त होता है वैसे ही प्राप्त होगा, उसमें कुछ भी कमी या हटाया और जोड़ा नहीं गया है। अब बात करते हैं शैक्षिक अर्हता की। तो अगर आप संपादक के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपके पास भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की साहित्य अथवा किसी सामाजिक विज्ञान में स्नातकोत्तर की उपाधि होनी चाहिए आपके पास। संपादनकार होना चाहिए, अनुवादनकार, अनुवादकार, लेखन संक्षिप्तीकरण कार्य का कम से कम पाँच वर्ष का अनुभव अथवा ऐसे अनुभव के साथ विधानमंडल सचिवालय में उत्तरदायी पद पर पाँच वर्ष की सेवा आपने की हो, वरीयता विधि की उपाधि होगी। आगे प्रतिवेदक के लिए माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। हिंदी आशुलिपिक में एक सौ चालीस शब्द, अंग्रेजी आशुलिपिक में एक सौ बीस शब्द प्रति मिनट आपकी गति होना चाहिए। और इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण होने के साथ साथ C B S E, I C S E board अथवा माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा के समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थी भी पात्र, पात्र होंगे। मतलब कुल मिला के आपने ट्वेल्थ किया होना चाहिए, किसी भी बोर्ड से हो। समीक्षा अधिकारी के लिए कुछ नहीं चाहिए, सिंपल है, आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए। आगे देखिए अपर निजी सचिव के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की स्नातक उपाधि या उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उसके समकक्ष मा-, मान्यता प्राप्त अर्हता होनी चाहिए आपके पास। हिंदी आशुलिपिक और हिंदी टंकण में क्रमशः न्यूनतम अस्सी शब्द प्रति मिनट और अंग्रेजी में पच्चीस शब्द प्रति मिनट की गति होना आवश्यक है। बाकी निम्नानुसार कंप्यूटर का ज्ञान होना भी आवश्यक है, नीचे दिया गया है। नाइलेट द्वारा संचालित कंप्यूटर में सर्टिफिकेट जो ट्रिपल सी होता है उसके, आ, उसके समकक्ष आपके पास अर्हता होनी चाहिए। आगे सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए देखिए भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की स्नातक उपाधि, मतलब सिंपल आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, ओ लेवल होना चाहिए और हिंदी टंकण में न्यूनतम पच्चीस शब्द प्रति मिनट आपकी गति होना चाहिए। तो और ओ लेवल के लिए यहाँ पर बताया गया है कि ओ लेवल जो है उसके समकक्ष भी आपके पास अगर कुछ है तो भी आप एलिजिबल होंगे। तो ओ लेवल के समकक्ष किसको माना गया है यहाँ पर दिया गया है। अगर आप इन सब में से कुछ भी आपके पास है तो आप उसके लिए अर्हता रखते हैं, तो आप एलिजिबल हैं। तो देखिए क्या दिया गया है कि किसी मान्यता प्राप्त संस्था या विश्वविद्यालय से आपने कंप्यूटर साइंस में डिप्लोमा कोई किया है अब ओ लेवल के समकक्ष मतलब एक साल का होना चाहिए। ऐसा नहीं आप तीन महीने का डिप्लोमा लेके पहुंच गए, बोले हमने तो विश्वविद्यालय से किया है, तो ऐसा नहीं माना जाएगा। एक साल मतलब एक साल का होना चाहिए। किसी मान्यता प्राप्त संस्था विश्वविद्यालय से कंप्यूटर साइंस में कोई आपने डिग्री की हो वो भी मानी जाएगी। किसी मान्यता प्राप्त संस्था विश्वविद्यालय से कंप्यूटर में उच्च योग्यताधारी अर्थात ग्रेजुएशन अथवा उच्च डिग्री में पृथक विषय के रूप में कंप्यूटर साइंस विषय लिया हो। सपोज that आप बीकॉम कर रहे थे, बीएससी कर रहे थे और इसमें आपका एक सब्जेक्ट जो था वो कंप्यूटर था एक साल के लिए, है ना, तो भी आप ए, क्या करेंगे, इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे, उसे भी ओ लेवल के समकक्ष माना जाएगा। चलिए आगे व्यवस्थापक के लिए देखिए, तो व्यवस्थापक के पद पर सीधी भर्ती के लिए किसी अभ्यर्थी के पास किसी मान्यता प्राप्त संस्था से एक विषय के रूप में हाउस कीपिंग तथा होटल मैनेजमेंट और कैटरिंग टेक्नोलॉजी में स्नातक पाठ्यक्रम की भांति ये आपके पास होना चाहिए। शोध एवं संदर्भ सहायक में भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से साहित्य अथवा किसी सामाजिक विषय में स्नातकोत्तर होना चाहिए आपके पास। और ये सारी चीज़ें दी हैं। विधानमंडल पुस्तकालय में उत्तरदायी पद पर कम से कम तीन वर्ष शोध कार्य अथवा सेवा का अनुभव हो आपके पास। सूचीकार में भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की स्नातक की उपाधि तथा पुस्तकालय विज्ञान में डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास। सुरक्षा सहायक पुरुष और सुरक्षा सहायक महिला के लिए ये दिया गया है। माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश इंटरमीडिएट परीक्षा तथा अथवा सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है, तो इंटरमीडिएट होना चाहिए आपके पास। इसके लिए शारीरिक मानक जो है वो दिया गया है कि ऊंचाई 1.68 मीटर होनी चाहिए, वजन आपका उनसठ किलोग्राम होना चाहिए, है ना, उनसठ से आप कम नहीं होने चाहिए वरना आपको बाहर कर दिया जाएगा। और सीना छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए और बिना फुलाए होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप फुला के आ रहे हैं नब्बे करके बोल रही है ये लीजिए, तो वो नहीं चलेगा। छियासी सेंटीमीटर बिना फुलाए, है ना, छप्पन इंच का सीना भी नहीं चलेगा, छियासी सेंटीमीटर। चलिए आगे देखिए, आप ये नहीं बोल सकते हैं आके कि देखिए हम छप्पन इंच का सीना लेके आ गए, ठीक है। आगे देखिए, जस्ट किडिंग, ओके। चलिए ध्यान दीजिए आगे। आगे लिखा है कि ऐसे अभ्यर्थियों को अधिमान्य प्रदान किया जाएगा जिनके पास सेना, नौसेना, वायुसेना, पुलिस, प्रांतीय सशस्त्र पुलिस, पीएसी, प्रांतीय रक्षक दल, पीआरडी, राष्ट्रीय कैडर कोर, एनसीसी, टेरिटोरियल आर्मी अथवा होम गार्ड का अनुभव, इनमें से किसी का भी आपके पास अनुभव हो या कहीं आपने काम किया है तो भी आप एलिजिबल हो जाएंगे। सुरक्षा सहायक महिला के लिए भी लगभग लगभग वही चीज़ें हैं, बस ऊंचाई जो इसमें 1.52 मीटर मांगी गई है और पर्वतीय क्षेत्र में 1.47। जैसा कि आप जानते हैं पहाड़ी क्षेत्र की जो महिलाएं होती हैं उनकी हाइट कम होती है, महिलाएं क्या पुरुष भी जो होते हैं उनकी हाइट कम होती है, तो इसलिए यहाँ पर अलग अलग दिया गया है, लेकिन पुरुषों के लिए अलग से कुछ ऐसा नहीं दिया गया। आगे देखिए, वजन जो बोला गया है 45 से 55 किलोग्राम होगा तो आप एलिजिबल होंगी। और ऐसे अभ्यर्थी वही चीज़ है, आपने कहीं इसका अनुभव हो आपके पास तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं। वेतन की बात करें यहाँ पर तो वेतन आपको दिख रहा होगा, बहुत अच्छा खासा वेतन होता है। पे लेवल जो है इसका लेवल टेन की नौकरी है, संपादक और प्रतिवेदक की, समीक्षा अधिकारी की, अपर निष्ठ सचिव की लेवल एट की नौकरी है, है ना, अड़तालीस सौ ग्रेड पे, चौवन सौ ग्रेड पे, तो आप समझ ही सकते हैं कि वेतन कितना अच्छा है। चलिए आगे आगे देखिए, आयु सीमा की बात की जाए तो अधिकतम आयु जो है वो आपकी 40 वर्ष है। आप 40 वर्ष तक के हैं तो आप फॉर्म भर दीजिए, कोई भी चिंता करने वाली बात नहीं है। न्यूनतम आयु की बात की जाए तो संपादक और प्रतिवेदक के लिए 30 और 22 रखी गई न्यूनतम, बाकी सभी के लिए 21 आयु रखी गई न्यूनतम। तो 21 के तो अब तक आप हो ही चुके होंगे। और एक चीज़ विद्यार्थी बहुत पूछते हैं कि सर जो न्यूनतम आयु उसकी गणना कब से की जाएगी, तो 1 जुलाई से इसकी गणना की जाएगी, 1 जुलाई 2020 से, ठीक है। और जो छूट है वो इस प्रकार आपको दी जाएगी, आप जानते ही हैं, इसमें कुछ नया बताने के लिए नहीं है। आगे देखिए, विधानसभा सचिवालय में समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के पद पर जो भी संविदाकर्मी के रूप में अगर कार्यरत हैं तो उनको आयु में छूट दी जाएगी या नहीं दी जाएगी वो बाद में विचार किया जाएगा, सोचा जाएगा कि आप तो अपने हैं, है ना। चलिए आगे देखिए, परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण सूचनाएं यहाँ पर दी गई है कि वही सारी चीज़ें अलग-अलग आवेदन करना होगा, ये सारी चीज़ पहले से आपको पता है, कुछ बताने का नया यहाँ पर नहीं है। आगे देखिए, इसमें दिया गया परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है वो क्या होगा, तो देखिए प्रारंभिक परीक्षा में केवल वस्तुनिष्ठ प्रकार का एक प्रश्न पत्र होगा, ये ध्यान देने वाली बात है। प्रारंभिक परीक्षा के कुल प्राप्तांक 100 अंक के होंगे, 100 की अंक की ये परीक्षा होगी और प्रारंभिक परीक्षा की अवधि जो होगी 120 मिनट होगी, यानी कि 2 घंटा। सामान्य अध्ययन, सामान्य हिंदी सेम विधान परिषद जैसा पेपर है और प्री जो है सभी के लिए सेम होगा, है ना। आगे देखिए, ये आपका सिलेबस रहेगा। मुख्य परीक्षा, आप ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ था कि प्री सभी के लिए सेम होगा, है ना। ये 4 नंबर पॉइंट में देखिए, इस विज्ञापन में सम्मिलित समस्त पदों सुरक्षा सहायक पुरुष एवं सुरक्षा सहायक महिला के पद अतिरिक्त अन्य समस्त पदों हेतु एक ही प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। मतलब केवल सुरक्षा सहायक और सुरक्षा सहायक महिला को छोड़कर बाकी सभी पदों का जो पद लिए जाएंगे, आपसे आवेदन लिया जाएगा, सबकी प्री जो है वो एक ही होगा 100 नंबर का, ठीक है। तो ये प्री सेम होगा जैसा कि विधान परिषद में हुआ था, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आगे देखिए, मेंस जो आपका अलग-अलग होगा, तो मुख्य परीक्षा हेतु परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम ये दिया गया है। तो संपादक के लिए 50-50 नंबर का होगा, है ना। ये दिया गया है पूरा कि लिखित परीक्षा कुल 150 अंक की होगी, प्रश्न पत्र ये सब दिया गया है, आप देख सकते हैं। एक एक चीज़ बताने वाली ज़रूरत इसमें नहीं है, है ना। काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा फिर। और प्रतिवेदक के लिए ये दिया गया है 150 नंबर का प्रश्न पत्र होगा और ये आप पढ़ सकते हैं इसको स्टॉप करके वीडियो को, या फिर आप अपने से भी नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लें, है ना। ये मैं आपको फिर से एक बार बोलूँगा कि नोटिफिकेशन आवेदन करने से पहले आप एक बार खुद से पढ़ लें। और ये यहाँ पर समीक्षा अधिकारी के लिए सिलेबस है, विधान परिषद में आपने देखा ही है, सेम वही है, मतलब जो यूपीपीएससी आरओ का सिलेबस होता है प्री का, वो यहाँ पर मेंस में बना दिया गया है, वही सिलेबस है, कुछ भी अंतर नहीं है। 140 सामान्य अध्ययन, 60 हिंदी, वही सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। दो और इसमें ऐसा कुछ नया नहीं है। अपर सचिव के लिए वही 3 प्रश्न पत्र होंगे, हिंदी परिज्ञान एवं लेखन योग्यता, सामान्य ज्ञान, सामान्य बुद्धि परीक्षण, 150 नंबर की होगी, 120 इसमें भी आपको दिया जाएगा। आगे सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए सेम समीक्षा अधिकारी जैसा सिलेबस है, कुछ भी इसमें बदलाव नहीं किया गया है।
और व्यवस्थापक के लिए देखिए लिखा है, व्यवस्थापक के पद पर चयन वस्तुनिष्ठ प्रकार की लिखित परीक्षा जो सौ अंकों के आधार पर किया जाएगा। तो ये सौ अंकों के आधार पर किया जाएगा, जिसमें भाग एक, भाग दो, भाग तीन होंगे। चालीस, तीस तीस प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, डेढ़ घंटे का आपको समय इसमें दिया जाएगा। और शोध एवं संदर्भ सहायक के लिए शोध सहायक के पद पर चयन वस्तुनिष्ठ प्रकार की लिखित परीक्षा सौ अंकों की, सेम वैसा ही है, सौ अंकों का इसमें भी होगा। और भाग जो तीसरा है इसमें पद के कार्यों दायित्वों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। और भाग एक और दो में हिंदी और सामान्य ज्ञान होगा, वो तो आपने देख ही रहे हैं। तो अच्छे से इसका सिलेबस आप देख लीजिए और तैयारी में लगे रहिए। हालांकि प्री में तो सभी का सेम ही है, तो कुछ घबराने की ज़रूरत नहीं है। हिंदी पढ़ना है और जीएस पढ़ना है। सूचीकर के लिए ये दिया गया है आपका, सेम वैसा ही सिलेबस इसमें। और जो सुरक्षा सहायक पुरुष और महिला का है वो यहाँ पर अलग से दिया गया है। ये परीक्षा जो प्री की है वो अलग होगी, है ना, आप सभी अच्छे से जानते हैं। प्री की परीक्षा जो है वो इसकी अलग होगी और मेंस तो सबका अलग अलग होना ही नहीं, होना ही है, है ना। तो देखिए सुरक्षा सहायक पुरुष एवं सुरक्षा सहायक महिला के पद पर चयन वस्तुनिष्ठ प्रकार की लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। यह परीक्षा इंटरमीडिएट स्तर के पाठ्यक्रम के आधार पर होगी, जिसका विवरण नीचे दिया गया है। तो विवरण ये दिया गया है, सुरक्षा सहायक पुरुष एवं सुरक्षा सहायक महिला के पद पर अंतिम चयन शारीरिक मापदंडों की, की पूर्ति करने वाले शारीरिक दक्षता परीक्षा जो कार्यकारी प्रकृति की होगी, जैसा कि मा-, माननीय अध्यक्ष जी द्वारा निर्धारित ज-, किया जा, की जाए, उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थी से किया जाएगा। तो शारीरिक आपकी जो उसमें दी गई थी वो भी अगर आप पूर्ति करते हैं तो आप इसके लिए चुने जाएंगे। तो ये था पूरा नोटिफिकेशन, कंप्लीट नोटिफिकेशन। अभी भी आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, कहीं पे कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you. मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।